Hi everyone, welcome back to this fresh video. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सीबीएसई कंपार्टमेंट का फॉर्म डेट कब आने वाला है, किस दिन को फॉर्म आएगा और फॉर्म फिलअप कब से शुरू होगा, कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, क्या आपको प्रैक्टिकल देना पड़ेगा नहीं देना पड़ेगा, इन सभी चीजों के बारे में हमारे चैनल में डिस्कशन होता है। तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे हमारी एनर्जी तेज होती है और वीडियो का स्पीड थोड़ा सा फास्ट होता है, तो अगर आपको ज्यादा फास्ट लग रहा है तो स्लो करके देख लीजिएगा। सीबीएसई का जो भी ऑफिशियल अपडेट आता है, एक तो सीबीएसई के वेबसाइट में आता है और दूसरा हमारे चैनल में आता है, तो दूसरे यूट्यूब चैनल में भी आता है। बट सबसे पहले ना आप ये सीबीएसई के साइट को नोट कर लो, C B S E dot G O V dot in, this is the official main website. कोई भी सर्कुलर आएगा, नोटिस आएगा, हमें इसी वेबसाइट पे डिपेंड रहना पड़ेगा। इसके अलावा कहीं और आता है या फिर कोई वीडियो में पहले आ जाता है तो फिर आपको भरोसा नहीं करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटेड होते हैं, बहुत सारे सर्कुलर्स डेट चेंज कर देते हैं, सिग्नेचर चेंज कर देते हैं, तो आपको भरोसा नहीं करना है। अगर कोई बोल रहा है कि डेट फॉर्म आ गया तो उसको लिंक मांगो ना, अगर फॉर्म फिलअप हो रहा है तो उसको लिंक मांगो। तो अभी तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज 28 मई के दिन में, और आज तक अभी फॉर्म नहीं आया है। जब फॉर्म आ जाएगा फिर हम तुरंत वीडियो बनाएंगे और आपको टेलीग्राम ग्रुप में भी अपडेट कर लेंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। जैसे ही आप ये वेबसाइट ओपन करते हो, आपको जाना है मेन वेबसाइट पे। आपको मेन वेबसाइट पे क्लिक करना है। वो ओपन करने के बाद आपको ऐसा पूरा वेबसाइट देखने को मिलेगा। This is the complete website, मतलब फ्रंट पेज। उसके बाद आपको लेटेस्ट है सीबीएसई में जो भी लेटेस्ट सर्कुलर्स होगा वहां पे देखने को मिलेगा। इस पे जूम करते हैं, यहाँ पे सारे नोटिस आएंगे, जैसे रिजल्ट आया था, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स आया था, रीचेकिंग वगैरह हो रहा था, सब कुछ अपडेट यहाँ पे दिया जा रहा था। ठीक है, अब बात करते हैं कि लास्ट ईयर कब आया था, क्या डेट था, उसके अकॉर्डिंग हम बताते हैं। सबसे पहले कैलकुलेशन कर लो यार, आपका रिजल्ट आया था लास्ट ईयर 12 मई को और इस बार आया 13 मई को, एक दिन का बस डिफरेंस है। तो इस बार भी अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो फिर ज्यादा से ज्यादा एक दिन का, दो दिन का, तीन दिन का फर्क होगा, इससे ज्यादा फर्क नहीं होगा। ज्यादा से ज्यादा मान लो अगर हम एक्सपेक्टेशन भी ऐसा करें तो एक हफ्ते का गैप हो जाएगा, उससे ज्यादा गैप नहीं होगा। आपको लास्ट ईयर का सर्कुलर दिखाता हूँ। ये है 29 मई 2023, आप डेट देख सकते हो, 29 मई को आया था, आज है 28 मई और रिजल्ट एक दिन बाद आया था, तो 29 के जगह मान लो 30 मई को आ जाएगा, या क्या पता आज आ जाए, कल आ जाए, 29 मई को ही आ जाए, तो बहुत जल्दी वो आ जाएगा। और हमेशा ये ऐसा होता है कि आपका जो रीचेकिंग है, रीवैल्यूएशन है, उसका प्रोसेस चल ही रहा होता है, उसका जो फाइनल फोटोकॉपी मंगवाते हो फिर ये सारा प्रोसेस नहीं होता है, उससे पहले ही आ जाता है फॉर्म। तो फिर स्टूडेंट्स लोग को वेट करने का मौका नहीं मिलता कि वो रिजल्ट कंप्लीट होगा, फिर वो प्रोसेस करेंगे, उनका मार्क्स अपग्रेड होके आएगा, तब तक कंपार्टमेंट का फॉर्म फिलअप डेट भी ओवर हो जाता है। तो डिसीजन जल्दी लेना है, आपको फॉर्म फिलअप कर लेना है। ये लास्ट ईयर का है, देखो 2023, यहाँ पे डेट्स के साथ कंप्लीट बताया गया था कि कौन कौन एलिजिबल है, किनका फर्स्ट चांस है, किनका सेकंड चांस है, किनका थर्ड चांस है, सबके लिए।
तो एक चीज़ याद रखो, कंपार्टमेंट फर्स्ट चांस दे सकते हैं, कंपार्टमेंट थर्ड चांस दे सकते हैं, इंप्रूवमेंट वाले जो सेम ईयर में दे रहे हैं वो दे सकते हैं, रेगुलर स्टूडेंट जो कंपार्टमेंट में है 2023 वाले वो स्कूल के जरिए से, रेस्पेक्टिव स्कूल बोला गया है, ये पॉइंट को याद रखो, रेस्पेक्टिव स्कूल, इसको मैं हाईलाइट भी कर लूँ ना, रेस्पेक्टिव स्कूल पॉइंट को भूलना मत, क्योंकि स्कूल के जरिए से ही होगा। अगर आप 2024 में रेगुलर कैंडिडेट थे, स्कूल जा रहे थे, आपको स्कूल से रजिस्ट्रेशन था, आप कोई प्राइवेट में खुद से फॉर्म नहीं भरे, आपके रिजल्ट में स्कूल नेम में स्कूल लिखा हुआ है, प्राइवेट कैंडिडेट नहीं लिखा हुआ है, तो फिर आप एलिजिबल हो आ, स्कूल के जरिए से ही फिलअप करवाने, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम का रजिस्ट्रेशन उनके जरिए से हुआ था, तो वो फॉर्म फिलअप कर लेंगे आपके लिए। गो एंड कॉन्टैक्ट देम और अपना फॉर्म फिलअप करवा लो, डोंट वेट, है ना। जैसे ही आएगा रिजल्ट, उनके लिए अलग सर्कुलर आया है, यहाँ पे दिया गया है लिंक। तो कब से शुरू होगा? एक जून से शुरू होगा दिया गया था, तो इस साल भी एक्सपेक्टेड है, अगर कल भी सर्कुलर आ जाता है, परसों भी सर्कुलर आ जाता है, एक जून दो जून मैक्सिमम शुरू हो जाएगा। थर्सडे है इस बार का, एक जून का मैं डे बताता हूँ, एक जून का डे है सैटरडे, ठीक है, सैटरडे है इस बार का 2024 के लिए। तो या अभी ऑनलाइन सब चीज़ हो रहा है, तो कोई हॉलीडे वगैरह नहीं है, संडे है, छुट्टी है, या फिर कोई ट्रांजेक्शन नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। आपका संडे हो, सैटरडे हो, कोई हॉलीडे हो, तब भी आप फॉर्म फिलअप वगैरह प्रोसेस कर सकते हो, क्योंकि घर बैठे है, ऑनलाइन है सारा चीज़, ठीक है। ये चीज़ हो गया। और यहाँ पे लिंक भी दे दिया गया है, can be done through the CBSE website link, सारा लिंक वगैरह आ जाएगा। और आपको ये सारा दिया गया है कि मार्कशीट वगैरह कैसे होगा, क्या होगा, कौन कौन एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे दिया गया है, इसको हम अलग वीडियो में बात करेंगे, डोंट वरी। देखो जो मेन है date, start date of supplementary examination, यही सर्कुलर जिस दिन आएगा उसी दिन डेट भी अनाउंस हो जाएगा, so be ready for the date also. Last year आया था 17 जुलाई को एग्जाम होगा, ट्वेल्थ वालों के लिए 17 जुलाई एक ही डेट होता है, ओनली वन डे। तो जो लोग का दो कंपार्टमेंट आता है वो लोग क्या कर सकते हैं, उसके लिए भी अलग वीडियो है। बट एक बात याद रखो कि आपको एक ही दिन में एग्जाम देना है, तो मत सोचो कि आप मल्टीपल सब्जेक्ट दे पाओगे कंपार्टमेंट। क्लास टेंथ के लिए 17 टू 22 है, क्योंकि वहां पे कुछ मल्टीपल वगैरह होता है, मल्टीपल डेट्स में आप एग्जाम दे सकते हो, एलिजिबिलिटी है क्योंकि दो सब्जेक्ट में दे सकते हैं, बट ट्वेल्थ वाले एक ही सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट दे सकते हैं। और इस बार का डेट अगर हम लोग गेस करें, कैलकुलेटर सॉरी कैलेंडर में अगर मैं देखूं तो 17 जुलाई जो है इस बार का, आ, जुलाई पे चलता हूँ, अभी मैं जून का ओपन करके देख रहा हूँ। 17 जुलाई इस बार है, the day is Wednesday, Wednesday, तो एक दिन और बढ़ा लो, मान लो 18 जुलाई को हो जाएगा, 18 जुलाई विल बी थर्सडे, है ना। काफी लोग बोल रहे हैं कि 15 जुलाई को होगा क्योंकि ये मंडे है, तो कोई भी डेट हो जुलाई के इसी हफ्ते में होगा, जो थर्ड वीक रहेगा ना, थर्ड वीक के अंदर ही आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, एक ही दिन में सारा हो जाएगा। तो आ, ये मान के चलो ये मंडे है, है ना, मंडे। तो सर्कुलर में सब कुछ लिखा गया होगा। और हाँ, पैसा कितना लगेगा, अगर आप प्राइवेट कैंडिडेट हो तो प्राइवेट कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपये पर सब्जेक्ट लगेगा विदाउट लेट फाइन। और यहाँ पे दो सौ रुपये लगता है प्रैक्टिकल का, वो भी लिखा होगा कहीं पे, वो मार्क्स कैरी फॉरवर्ड होने के लिए लगता है, पर सब्जेक्ट यहाँ पे लिखा गया है।
in INR private candidate Nepal के लिए, आउटसाइड इंडिया के लिए। स्केड्यूल है एक से पंद्रह तारीख तक, पंद्रह दिन का आपको टाइम मिलता है फॉर्म फिलअप के लिए। शेड्यूल ऑफ फी पेमेंट और डेट ऑफ सबमिशन वगैरह सब लिखा है। तो इस बार भी सेम सेम टू सेम रहेगा सर्कुलर, ये सारे पॉइंट्स देखना, सारे सेम के सेम आ जाएंगे। तो जो भी ऑनलाइन पेमेंट वगैरह होगा सारा ऑनलाइन होगा, कोई हार्ड कॉपी वगैरह जो ऑफलाइन पेमेंट है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं यार डेट शीट। यहाँ पे भी डेट शीट आता है ऐसे सीबीएसई का सेम, और एक सर्कुलर आता है। ये सर्कुलर में लिखा गया है मंडे सेवनटीन जुलाई। सारा सब्जेक्ट देखो, एक से लेकर पूरा जितना भी सब्जेक्ट है सभी सब्जेक्ट का एक ही डेट में है। टाइम भी नॉर्मल बोर्ड एग्जाम जैसा टाइम है, ten thirty to one thirty P M. तो आप अगर सब्जेक्ट्स भी यहाँ पे ढूंढो, देखो मैथमेटिक्स यहाँ पे दिख रहा है, फिजिक्स दिख रहा है, केमिस्ट्री दिख रहा है, बायोलॉजी दिख रहा है, ये सारे तो मेन मेन सब्जेक्ट्स है साइंस वालों के लिए। तो इंग्लिश भी यहाँ पे है, और ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, और कौन सा है, accountancy, business studies, physical education, computer science, है ना, everything is there in the same date. तो आपको एक ही डेट के लिए तैयार होना है। ये सर्कुलर हो गया, ये डेट शीट बता दिया। ये आप लास्ट ईयर के सर्कुलर से मैंने निकाला है, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों दिया गया है। तो क्या क्या आया था सर्कुलर, किस डेट पे आया था वो भी देख लो आप। थर्टी वन थर्टी को आया था बाय स्कूल, और थर्टी वन को आया था बाय प्राइवेट कैंडिडेट्स, वन को आया था डेट शीट, वन को आया था डेट शीट, और ट्वेंटी सेवन को आया था for conducting practical examination with supplementary. ये आने वाले वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि एक वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा तो फिर आपको समझने में दिक्कत होगा। बहुत लोग आजकल अटेंशन स्पैन भी कम है ना, क्योंकि रील्स वगैरह चल रहा है। बट कोई बात नहीं, ये मैं मुझे बताना था। बाकी तो और कोई अपडेट नहीं है अभी के लिए। कोई और अपडेट आता है तो मैं जल्दी से वीडियो बना के डाल दूंगा कैसे फॉर्म फिलअप करना है। मैं भी फॉर्म फिलअप करता हूँ, अगर आप किसी को करवाना है तो फिर लेकिन कॉन्टैक्ट में बाद में मैं बताऊंगा कैसे कॉन्टैक्ट करना है, क्या फॉर्म फिलअप करना है गूगल फॉर्म के जरिए से with minimum charges. So I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.